हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका DSGuruji में। और इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं पीटीईटी और बीएसटीसी से जुड़े एग्जाम्स के लिए प्रश्न है rajasthan gk के। पहला आज का प्रश्न है, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने आधुनिक त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का प्रारंभ राजस्थान के नागौर से किस दिन किया? इन्होंने इसका प्रारंभ किया था सेकेंड ऑफ अक्टूबर 1959 को। ग्राम पंचायतों को अनुदान किसके अनुशंसा पर दिया जाता है? ग्राम पंचायतों को अनुदान राज्य वित्त आयोग के अनुशंसा पर दिया जाता है। ग्राम पंचायत का सरपंच बनने हेतु न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? ग्राम पंचायत का सरपंच बनने हेतु न्यूनतम आयु होनी चाहिए 21 वर्ष। ग्रामीण अंचलों के नागरिकों को स्वयं के मामलों का प्रशासन संचालित करने के लिए दिया गया अधिकार किस संस्था के माध्यम से साकार हुआ है? ये साकार हुआ है ग्राम पंचायत के माध्यम से। उप सरपंच का निर्वाचन कैसे होता है? उप सरपंच का जो निर्वाचन होता है वो होता है निर्वाचित सरपंच एवं पंचों द्वारा चयन करके। राजस्थान में सर्वप्रथम नगर पालिका की स्थापना कहाँ और कब हुई? राजस्थान में सर्वप्रथम नगर पालिका की स्थापना हुई थी माउंट आबू में 1864 में। तहसील स्तर पर भू राजस्व व्यवस्था हेतु नियुक्त सर्वोच्च अधिकारी है, इसके लिए सर्वोच्च अधिकारी है उपखंड अधिकारी। जिला परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? जिला परिषद का अध्यक्ष होता है जिला प्रमुख। राज्य वित्त आयोग अपनी रिपोर्ट किसे देता है? राज्य वित्त आयोग अपनी रिपोर्ट देता है राज्यपाल को। नगर निगम के महापौर व उपाध्यक्ष का निर्वाचन किस प्रकार होता है? नगर निगम के महापौर और उपाध्यक्ष का निर्वाचन होता है निर्वाचित पार्षदों द्वारा अपने बहुमत से में से बहुमत से निर्वाचन। नगर परिषद का अध्यक्ष क्या कहलाता है? नगर परिषद का जो अध्यक्ष होता है वो सभापति कहलाता है। नगर पालिका का अध्यक्ष का पदनाम अध्यक्ष का पदनाम अध्यक्ष, नगर परिषद के अध्यक्ष को सभापति एवं नगर निगम के अध्यक्ष को महापौर कहा जाता है। इसके बाद है इंदिरा गांधी पंचायती राज व ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? इंदिरा गांधी पंचायती राज और ग्रामीण विकास संस्थान स्थित है राजस्थान में जयपुर में। पंचायती राज अधिनियम के अनुसार पंच, उप सरपंच व सरपंच अपना त्यागपत्र किसे सौंपते हैं? ये अपना त्यागपत्र सौंपते हैं विकास अधिकारी को। पंचायती राज का प्रधान लक्ष्य क्या है? पंचायती राज का प्रधान लक्ष्य है सत्ता का विकेंद्रीकरण। सभी पंचायती राज संस्थाओं का कार्यकाल होता है, सभी पंचायती राज संस्थाओं का कार्यकाल होता है 5 वर्ष का। राज्य में न्यूनतम पंचायत समितियां किन जिलों में है? राज्य में न्यूनतम पंचायत समितियां हैं जैसलमेर में। पंचायती राज संस्था के अनुसार चुनाव लड़ने हेतु प्रत्याशी की निर्धारित आयु सीमा है। प्रत्याशी की निर्धारित आयु सीमा जो है वो है 18 वर्ष। इसके बाद है राजस्थान में पंचायती राज का प्रवर्तन सर्वप्रथम हुआ था, ये सर्वप्रथम हुआ था नागौर में।
राजस्थान पंचायती राज अधिनियम 1994 के तहत राज्य में पंचायत राज संस्थाओं की व्यवस्था है। तो राज्य में पंचायत राज संस्थाओं की व्यवस्था है त्रिस्तरीय। पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा राजस्थान में पंचायती राज का प्रारंभ कब किया गया? इसका प्रारंभ किया गया था सेकेंड ऑफ अक्टूबर 1959 को। जिला परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? जिला परिषद का अध्यक्ष होता है जिला प्रमुख। भारत में पंचायती राज को प्रारंभ करने वाले राज्यों में राजस्थान का स्थान है। तो राजस्थान का स्थान है पहला। राजस्थान में पंचायतों के प्रथम चुनाव कब संपन्न हुए थे? ये चुनाव संपन्न हुए थे 1960 में। किस स्थिति से राजस्थान पंचायती राज अधिनियम 1994 को संपूर्ण राज्य में लागू किया गया था? तो इसको संपूर्ण राज्य में लागू किया गया था, वो तिथि थी ट्वेंटी थर्ड ऑफ अप्रैल 1994। राज्य सरकार द्वारा चलाए जा रहे अंग्रेजी माध्यम वाले विद्यालय जो केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से मान्यता प्राप्त है, उत्कृष्ट केंद्र के रूप में स्थापित हुए हैं, वह वह स्वामी विवेकानंद राजकीय मॉडल स्कूल। अनुप्रति योजना के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अनुप्रति योजना के बारे में जो कथन है वो यहाँ पर ऑप्शन ये गलत है। अनुप्रति योजना वो योजना है जिसमें या तो आप RS प्री क्लियर करो या IS pre का जो एग्जाम होता है, जो पुलिस सर्विस के जो एग्जाम है, एसोसिएशन सर्विस के, RPSC और UPSC के, इनको अगर आप क्लियर करते हो प्री में तो आपको स्कॉलरशिप दी जाती है। तो इसमें ये ऑप्शन नहीं है, तो ये ऑप्शन गलत है। चारों विकल्प गलत है। यह योजना एससी, एसटी तथा एवं सभी बीपीएल तथा अल्पसंख्यक समुदाय के प्रतियोगियों को कोचिंग व्यय के पुनर्भरण हेतु अनुदान प्रदान करती है, शर्ते कि उनके परिवार की वार्षिक आय 2.50 लाख से अधिक न हो। राजस्थान राज्य बजट 2016-17 में नया तकनीकी विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया जाना प्रस्तावित किया गया है? ये किया गया है बीकानेर में। विधानसभा द्वारा इसकी स्थापना हेतु विधेयक अप्रैल 2017 में पारित किया था। प्राचीन काल में तक्षशिला विख्यात है। प्राचीन काल में तक्षशिला विख्यात है शिक्षा केंद्रों के रूप में। राजस्थान में क्रीड़ा विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया है? ये किया गया है झुंझुनू में। किस विश्वविद्यालय का नाम पूर्व राष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन के नाम पर रखने का निर्णय लिया गया है? तो ये जो है ये है राष्ट्रीय आयुर्वेद विश्वविद्यालय जोधपुर। राजस्थान में पुलिस यूनिवर्सिटी खोलने की घोषणा किस जिले में की गई है? इसकी घोषणा की गई है जोधपुर जिले में। जोधपुर में यह विश्वविद्यालय 2012 से स्थापित हो गया है। वनस्पत वनस्थली विद्यापीठ किस जिले में है? ये वनस्थली विद्यापीठ जो है यह है टोंक में। राज्य का पहला खुला विश्वविद्यालय कहाँ है? राज्य का पहला खुला विश्वविद्यालय है कोटा में। राज्य में स्वीकृत नया आईआईटी किस जिले में स्थित है? ये स्थित है जोधपुर में। जोधपुर आईआईटी वर्ष 2010 से प्रारंभ हो चुका है। प्रसिद्ध तकनीकी संस्थान Birla institute of technology and sciences राज्य के किस जिले में स्थित है? ये स्थित है झुंझुनू जिले में। राजीव गांधी ट्राइबल यूनिवर्सिटी की स्थापना कहाँ होगी?
इसकी स्थापना होगी बांसवाड़ा में। यह विश्वविद्यालय 14 अक्टूबर 2012 को उदयपुर में स्थापित किया गया था। 1/7/2016 से इसे बांसवाड़ा स्थानांतरित कर दिया गया है एवं इसका नाम बदलकर गोविंद गुरु जनजातीय विश्वविद्यालय कर दिया गया है। राज्य का एकमात्र खुला विश्वविद्यालय कहाँ है? तो राज्य का एकमात्र खुला विश्वविद्यालय है कोटा में। राजस्थान में विश्वविद्यालयों के कुलपतियों की नियुक्ति की जाती है, इसकी नियुक्ति करता है राज्यपाल। राजस्थान में प्रथम केंद्रीय विश्वविद्यालय किस जिले में है? तो यह है अजमेर में। यह विश्वविद्यालय वर्ष 2009 में किशनगढ़ के पास स्थापित किया गया था, किशनगढ़ अजमेर के पास। शिक्षा प्राप्ति अधिकार कब से लागू हुआ? ये लागू हुआ था अप्रैल 2010 से। राष्ट्रीय लॉ यूनिवर्सिटी राजस्थान में कहाँ पर है? तो ये है जोधपुर में। इसके बाद है 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान के साक्षरता दर के संबंध में कौन सा युग्म असंगत है? तो इसमें जो असंगत युग्म है वो है शहरी साक्षरता दर 86.7%, राजस्थान के शहरी साक्षरता दर 79.7% है। राज्य में सर्वाधिक महिला साक्षरता एवं सबसे कम पुरुष साक्षरता क्रमशः किस जिले में है? तो ये है कोटा प्रतापगढ़ में। कोटा की महिला साक्षरता दर है 65.9% एवं प्रतापगढ़ की पुरुष साक्षरता दर है 69.5%। तो ये इसमें अंतर है। राज्य के प्रारंभिक शिक्षा विभाग द्वारा उत्कृष्ट विद्यालय योजना किस वर्ष प्रारंभ हुई? तो ये स्टार्ट हुई थी 2016-17 में। इस योजना के तहत प्रत्येक ग्राम पंचायत क्षेत्र में एक प्राथमिक या उच्च प्राथमिक विद्यालय का चयन कर उसे उत्कृष्ट विद्यालय के रूप में विकसित किया जा रहा है। बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने हेतु वर्ष 2017-18 से प्रारंभ किया गया पद्मश्री पुरस्कार किस किस कक्षा की बालिकाओं को स्तर के प्रथम स्थान आने पर दिया जाएगा? तो ये दिया जाएगा कक्षा आठ, कक्षा दस, कक्षा बारह सभी को ये दिया जाएगा। इस पुरस्कार में कक्षा आठ की बालिका को चालीस हजार, कक्षा दस की बालिका को पिचहत्तर हजार और कक्षा बारह की बालिका को एक लाख का पुरस्कार दिया जाएगा। राज्य के विद्यालयों में नामांकन में वृद्धि करने हेतु चलाया गया अपना बच्चा अपना विद्यालय अभियान किस जिले से प्रारंभ किया गया? ये किया गया था झुंझुनू से। राज्य में चल रहे आंगनबाड़ी केंद्रों का नाम आंगनबाड़ी पाठशाला किस तिथि से किया गया? ये किया गया है तीस मार्च दो हजार सत्रह से। तीस मार्च 2017 से राज्य में प्रारंभिक बाल्यावस्था शिक्षण कार्यक्रम का शुभारंभ कर आंगनबाड़ी केंद्रों को आंगनबाड़ी पाठशाला का नाम दिया गया है। यहाँ बच्चों को प्री स्कूल बुक्स के माध्यम से शिक्षा दी जाएगी। इसके बाद है राज्य के राजकीय माध्यमिक, उच्च माध्यमिक एवं स्वामी विवेकानंद मॉडल स्कूलों में कक्षा छह से दस तक के बच्चों को कंप्यूटर में दक्ष तकनीकी कौशल विकसित करने हेतु कौन सा कार्यक्रम इस शैक्षणिक सत्र से प्रारंभ किया गया है? वो कार्यक्रम है शाला दर्पण कार्य, वो कार्यक्रम है क्लिक योजना, computer literacy initiative for comprehensive knowledge योजना के तहत विद्यालयों में कक्षा छह से दस तक के बच्चों को स्ववित्त पोषित आधार पर कंप्यूटर प्रशिक्षण प्रदान कर उनमें तकनीकी कौशल का विकास किया जाएगा। योजना का संचालन विद्यालय विकास और प्रबंध समिति के माध्यम से किया जाएगा। राज्य में बालिकाओं को उच्च शिक्षा प्रदान करने हेतु लाडो रानी योजना कब से प्रारंभ की गई? ये प्रारंभ की गई थी बाईस जुलाई 2016 से। यह योजना प्रारंभ में नागौर जिले में शुरू की गई है, जिसके तहत बनाए गए फंड में जिले के सभी सोनोग्राफी सेंटर स्वेच्छा से प्रति सोनोग्राफी एक निश्चित रकम दान करेंगे, जिसका उपयोग बालिकाओं की उच्च शिक्षा हेतु किया जाएगा। राजस्थान में दो स्किल यूनिवर्सिटी कहाँ स्थापित की गई है? ये स्थापित की गई है जयपुर में। मीराबाई अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान कहाँ स्थापित किया जा रहा है? ये किया जा रहा है जोधपुर में। देश में प्रौढ़ शिक्षा हेतु साक्षर भारत मिशन का प्रारंभ हुआ। इसका प्रारंभ हुआ है 8 सितंबर 2009 को। 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की साक्षरता है तो ये है 66.1%। ऐसा विश्वविद्यालय जिसका कार्यक्षेत्र पहले उसके शहर की सीमाओं में सीमित था, परंतु अब कई जिलों में विस्तृत है, वो है जय नारायण व्यास विश्वविद्यालय जोधपुर। वर्तमान में इसके क्षेत्राधिकार में संपूर्ण जोधपुर जिला, पाली, जालोर, जैसलमेर व बाड़मेर को शामिल किया गया है। गार्गी पुरस्कार दिया जाता है। ये जो पुरस्कार है ये दिया जाता है दसवीं की परीक्षा में पिचहत्तर प्रतिशत या अधिक अंक प्राप्त करने वाली छात्राओं को। तो दोस्तों ये थे rajasthan gk से जुड़े बीएसटीसी और पीटीईटी 29 के लिए बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न। और इस वीडियो में इतना ही। बाकी जानकारी के लिए आप DSGuruji के साथ जुड़े रहें। And thank you so much, thanks for watching.